Hello dear viewers, welcome back to Soumen Nath's YouTube channel. और देखिए एग्ज़ाम आप लोगों का स्टार्ट हो चुका है और बहुत सारा स्टूडेंट्स एग्ज़ाम भी दे चुके हैं। तो इसके चलते आप लोगों ने कुछ सवाल मुझसे किए हैं और उस सवालों का जवाब देना मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो मैं आप लोगों को आज सही सही जवाब दूंगा, सब एकदम परफेक्ट आंसर दूंगा। तो चलिए, पहला वाला जो सवाल है बहुत ही आप लोगों को परेशान कर रहा है, वो है कि पास मार्क्स कैलकुलेशन कैसे होगा कोविड सिचुएशन में। देखिए 40 मार्क्स जो होता है वो आपका पास मार्क्स है, सभी को मालूम है। तो इसमें क्या है कि 70 और 30 का जो डिवीजन है, यानी कि आप 70 में अभी एग्ज़ाम दे रहे हैं और जो 30 मार्क्स है, जो C A P C A C A sorry P not P C A C A जो है आ, उसमें 25 मार्क्स होता है और 5 मार्क्स आपका अटेंडेंस के लिए होता है। तो 25 मार्क्स में जितना मार्क्स बेस्ट जो मार्क्स आपको मिलेगा चारों का, चारों में से कोविड सिचुएशन में वही लिया जाएगा। और 5 मार्क्स जो अटेंडेंस है, देखिए वो तो अभी आपको कंपलसरी मिलना ही है, तो उसमें जितना सारा मार्क्स मिल रहा है आपको मिल जाएगा। तो you need not to worry about that. अभी आ, ये पूछेंगे कि सेवेंटी मार्क्स में जो फोर्टी परसेंट तो ट्वेंटी एट आता है और ट्वेल्व मार्क्स आता है थर्टी मार्क्स में, तो क्या ऐसा होगा ट्वेंटी एट ट्वेल्व ऐसा कुछ होगा? देखिए इस सिचुएशन में आप लोग एग्ज़ाम दे दीजिए, जितना भी मार्क्स मिले आप लोगों को फोर्टी मार्क्स उठाना है, बस यही दिमाग पे रखिए। वहाँ पे तो ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आपको मिल ही चुका है सीए में, तो यहाँ पे दस पंद्रह मार्क्स उठाएंगे तो काफ़ी है, चल जाएगा सब कुछ। कोई you need not to worry about it. And आप लोगों का जितना भी मार्क्स है उसमें ऐड हो जाएगा। लेकिन हाँ, आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स उठाना है एग्ज़ाम में, इसमें ध्यान दीजिए। तो वो दस पंद्रह वाला जो स्कीम है <laughs> वो सो, उसको बारे में मत सोचिए, उसके बारे में सोचना छोड़ दीजिए। अभी दूसरा वाला जो है वो है कि PRACTICAL कब होगा, आ, क्योंकि देखिए ये मैं कह सकता हूँ आप लोगों से कि PRACTICAL जो है आ, कुछ कॉलेजेस हैं PRACTICAL शायद कंडक्ट करके रखे हैं, कुछ प्रैक्टिकल्स है, कॉलेज ऐसे हैं जहाँ पे PRACTICAL कंडक्ट आपका बाद में होगा, ठीक है। तो अभी PRACTICAL उसमें देखिएगा एडमिट कार्ड में दिखा रहा है कि विल बी नोटिफाइड लेटर। तो मैं ये कहना चाहूँगा उसके बारे में चिंता मत कीजिए, कॉलेज का रिस्पॉन्सिबिलिटी है and college will take this responsibility and you will get your marks, you need not to worry about it. Third वाला जो लेटेस्ट सभी मुझसे पूछ रहे हैं, लेटेस्ट एग्जाम अपडेट्स क्या है, तो मैं ये बताना चाहता हूँ आप लोगों को। तीन क्वेश्चन आए हैं मेरे पास, शफल वाला क्वेश्चन भी मैं आंसर करूँगा। आ, तो पहला वाला जो क्वेश्चन है कि आ, ग्लासेस पहन के, जैसे मैं ग्लास पहना हुआ हूँ, आप चश्मा कहते हैं, हम लोग चश्मा कहते हैं इसको, तो ये चश्मा पहन के फ़ोटो उठाए हैं। लेकिन हाँ, चश्मा पहन के फ़ोटो उठाने के बाद अगर चश्मा ना पहन के एग्ज़ाम दे तो क्या क्या होगा? मैं कहूँगा आप लोगों का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो फेस रिकॉग्निशन है उससे काफ़ी है। हाँ, अगर आपका पावर ज़्यादा है तो चश्मा पहनना पड़ेगा ना, ठीक है। और अगर चश्मा ना पहन के भी आप उठाएं पिक्चर और चश्मा पहन के आपको एग्ज़ाम देना पड़े तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। दूसरा वाला जो है वो है कि आप लोग जो क्वेश्चन के बारे में बार बार पूछ रहे हैं कि शफल हो रहा है कि नहीं, शफल हो रहा है नहीं, बहुत सारे रूमर्स है मार्केट में, ध्यान मत दीजिए, कुछ भी नहीं हो रहा है। आ, शायद आ, आपको पता है क्यों मैं बोल रहा हूँ, तो फिर don't worry and be happy. और आ, एक क्वेश्चन एक स्टूडेंट ने रेज किए है कि मेडलिस्ट का जो लास्ट वाला साल जो था वहाँ पे मेडलिस्ट का क्या हुआ, तो मैं ये कहना चाहूँगा आप लोगों का ओके, उसका अभी कुछ अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसा कुछ, तो बहुत जल्दी शायद उसको अनाउंसमेंट भी हो जाएगा, तो you need not to worry about it. और साउंड वाला यानी कि एम आई सी का जो प्रॉब्लम, मिक जिसको कहते हैं, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे, चिंता मत कीजिए, ध्यान मत दीजिए, सिर्फ पढ़ाई में ध्यान दीजिए और अच्छी तरह से एग्जाम दीजिए। तो with this all the best, thank you very much. Subscribe कीजिए please, like share and comment कीजिए। Thank you.